आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे क्रिकेट खिलाड़ी की जिसने एक ही दिन में ये बल्लेबाज इतना धमाकेदार इसने परफॉर्मेंस कर दिया है, वो भी रणजी ट्रॉफी जो कि एक डेज क्रिकेट होता है, चार दिन के इसमें मैचेस होते हैं। इसने ऐसा धमाकेदार परफॉर्मेंस किया है कि टी ट्वेंटी छोड़िए, टी टेन वाले बैट्समैन भी शर्मा जाएंगे कई बार देखकर। और हम बात कर रहे हैं हैदराबाद के सलामी बल्लेबाज Tanmay Agarwal की। Tanmay Agarwal ने Arunachal Pradesh जो है उसके खिलाफ खेलते हुए 323 रन की मैराथन पारी खेली और वो अभी भी नाबाद हैं। और ज़बरदस्त बात यह है कि इन्होंने जो है 323 रन जो अभी बनाए हुए हैं, 160 बॉल यानी 160 बॉल ही ली हैं, उसमें इनने कई रिकॉर्ड जो है तोड़ डाले हैं। उसमें से पहला रिकॉर्ड है Ravi Shastri, जी हाँ, भारत के लिए खेले हुए जो कप्तान हैं, उनने फर्स्ट क्लास में आज से उनतालीस साल पहले एक रिकॉर्ड बनाया था, सबसे तेज डबल सेंचुरी का रिकॉर्ड, वो भी तन्मय ने जो है तोड़ा। इनने 119 बॉलों में 200 रन आज बनाए हैं, पहला रिकॉर्ड ये तोड़ा। और दूसरा रिकॉर्ड जो इनने तोड़ा है वो है सबसे तेज़ ट्रिपल सेंचुरी लगाने का, और वो रिकॉर्ड भी इनने जो तोड़ा है वो 2017 में साउथ अफ्रीकी मूल के बैट्समैन मार्को हैरिस ने जो रिकॉर्ड बनाया था ईस्टर्न प्रोविंस के विरुद्ध खेलते हुए, उस रिकॉर्ड को भी इनने तोड़ा है। साथ ही एक और भी बहुत ही गजब का रिकॉर्ड बनाया है, वो रिकॉर्ड है सबसे ज़्यादा छक्के मारने का रिकॉर्ड, यानी कि एक पारी में 21 छक्के लगा चुके हैं। और इन्होंने ये रिकॉर्ड जो तोड़ा है ये दो खिलाड़ियों का रिकॉर्ड था, कह सकते हैं कि ये ज्वाइंट रिकॉर्ड था। एक है भारत के इस समय करंट के जो प्लेयर हैं Ishan Kishan, आप सभी जानते हैं, इनने चौदह छक्के लगाए थे फर्स्ट क्लास क्रिकेट में खेलते हुए एक ही पारी में। और इनके साथ एक और बैट्समैन है जिनका नाम शक्ति सिंह है, इनने भी चौदह छक्के लगाए हुए थे। पर आज जो Tanmay Agarwal ने कारनामा कर दिखाया वो बहुत ही शानदार था। इनने 21 छक्के लगा दिए हैं और अब इनकी नज़र है फर्स्ट क्लास क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले एक ही पारी में ब्रायन लारा के रिकॉर्ड जो कि 500 रन का है। 21 छक्के लगाने के अलावा 33 चौवे लगाए हैं, 33 फोर्स भी मारे हैं। तो इनकी ये मैराथन पारी काफ़ी ज़्यादा चर्चा का विषय बनी हुई है। और क्योंकि जिस तरह से बैटिंग की है, यही कहा जा रहा है कि आप डेज क्रिकेट में इतनी धमाकेदार बैटिंग कर रहे हैं तो टी ट्वेंटी में क्या करेंगे आप।